मेरे प्यारे दर्शकों, आप सभी के लिए उपस्थित हूँ मैं एक नई जानकारी लेकर के। ग्रहों की अवस्था, ग्रहों के तत्व, राशियों के तत्व, कौन सी जाति का कौन सा ग्रह है और क्या उसकी संज्ञा है, क्या उसका लिंग है, इन सभी बातों के लिए यदि आप ज्योतिष को सीखना चाहते हो और सीख रहे हो तो आपके काम की चीज़ें हैं। हम शुरू करते हैं कि ग्रहों के लिंग और भेद वर्णन क्या हैं। इससे पहले कई हमारे दर्शकों ने टिप्पणियां लिखी क्या कि आप ना सत्यवीर शास्त्री जी की किताब पढ़ करके बता रहे हो। मेरे बंधु, एक चीज़ बताऊं, आपने भी कहीं ना कहीं पढ़ करके ही कुछ सीखा होगा। यदि हम कुछ सीखते हैं, बताते हैं, तो बिना पढ़े बता भी नहीं सकते। ज़िंदगी में हमने पढ़ाई की। और एक बात आपको कहना चाहता हूं मैं कि मैं 94 से एक एस्ट्रोलॉजर हूं और अनुभव जितना भी हुआ उसके अनुसार अपना अनुभव भी देता हूं और लोगों के साथ अपने अनुभव बांटता हूं तथा दूस-, दूसरों के अनुभव लेता हूं। एक दूसरे के साथ जब तक हम अपने अनुभव लेंगे नहीं, देंगे नहीं, आदान प्रदान नहीं करेंगे, हमें कुछ नहीं आएगा। तो आप लोग अपनी टिप्पणी बंद करो और आराम से सीखो, देखो क्या होता है। हमें छोटे से छोटे बच्चे से भी सीख लेना चाहिए। हाँ, रही बात कि हम आपके सामने अभी फेस टू फेस नहीं आ रहे हैं, लेकिन आएंगे। कुछ कारणवश हम नहीं आ रहे हैं। हमने पहले भी बताया है कि हम किसी कारणवश बाई फेस नहीं आ रहे, लेकिन आपके सामने हम जो जानकारी लेकर आते हैं वो ज्योतिष के लिए कितना महत्वपूर्ण है, आपको ये सीखना चाहिए। तो आइए जब हम शुरुआत करते हैं कि ग्रहों के लिंग क्या हैं और कौन से हैं। जैसे पुरुष ग्रह कौन से हैं, प्रश्न है। तो मेरा उत्तर यह है कि सूर्य, मंगल और बृहस्पति ये पुरुष ग्रह हैं। स्त्री ग्रह कौन से हैं? तो उत्तर है चंद्रमा और शुक्र। और नपुंसक ग्रह कौन कौन से हैं? बुध और शनि। स्त्री एवं नपुंसक दोनों तरह की अवस्थाएं बुध और शनि की हो जाती हैं। चलिए, अब कई बंधुओं ने कहा था कि आप तत्वों के बारे में ना कहें, आप ग्रहों के राशियों के तत्व की जगह मेष, मकर, सिंह बताइए। तो मेरे मित्र, जब तक आपको मेष, मकर, सिंह ना बताएं, उससे पहले अगर हम तत्व की चर्चा नहीं करेंगे तो आपको इंटरेस्ट नहीं होगा, दिलचस्पी नहीं होगी कि भैया ग्रहों के तत्व क्या हैं। तो अब हम बताते हैं आपको ग्रहों के तत्व। सूर्य, मंगल अग्नि तत्व हैं, चंद्रमा और शुक्र जल तत्व हैं। अग्नि के बाद क्या आता है? जल। बुध पृथ्वी तत्व है, गुरु आकाश तत्व है और शनि वायु तत्व ग्रह कहलाते हैं।
ग्रहों की दिशा क्या है? तो सूर्य पूरब दिशा के स्वामी हैं, शनि पश्चिम दिशा के स्वामी हैं, बुध उत्तर दिशा, मंगल दक्षिण दिशा, शुक्र अग्निकोण के, राहु नैऋत्य कोण के, चंद्रमा वायु कोण के और गुरु ईशान कोण के स्वामी हैं। अब देखिए, ज्योतिष की गणना अनुसार पूर्व जन्म में जातक किस लोक में था और मृत्यु के पश्चात किस लोक में जाएगा, इस विचार के लिए ग्रहों के लोकों का उपयोग होता है। अभी हमने कुछ दिन पहले एक वीडियो डाली थी। वीडियो में हमने ये बताया था कि पूर्व जन्म में आप क्या थे और अगले जन्म में क्या होंगे। इसी बात को लेकर के मैंने वीडियो बनाकर डाल दी एक साल पहले। लोगों की टिप्पणियां आने लग गई, पढ़ कर के कोई भी बता सकता है, अपना अनुभव कहिए। मेरे मालिक, मेरे दर्शकों, अपना अनुभव सभी के साथ बदल करके लेकर के एक दूसरे के साथ आदान प्रदान किया जाता, मैं पहले कह चुका हूं। और एक बात याद रखो, हमारे जो ब्रह्मांड में है वही हमारे पिंड में भी है। तो सबसे पहले आप ब्रह्मांड में सूर्य, चंद्र, समुद्र, नदियां, तारे, वृक्ष आदि देखते हो, वही चीजें अपने शरीर में भी स्थित हैं। सागर, तारे, सूर्य, चंद्रमा और वृक्ष इत्यादि। तो सूर्य चंद्रमा क्या है? बोले सूर्य है नेत्र, चंद्रमा है मन। वृक्ष कौन है? बोले रोम है। और नदियां क्या हैं? नाड़ियां हैं। समुद्र कौन है? पेट है, जो कभी भरता ही नहीं है। तो हमारे यत ब्रह्मांडे तत्पिंडे, ज्योतिष का एक समूल मंत्र है। हमेशा याद रखो कि हम जितना पढ़ेंगे, जानेंगे, उतना ही हम सीखेंगे। तो पूर्व जन्म में जातक को किस लोक में मतलब जन्म मिला था और मृत्यु के पश्चात किस लोक में जाएगा, इसके विचार के लिए ग्रहों के लोकों का उपयोग होता है। जैसे स्वर्ग के अधिपति कौन है? देवगुरु बृहस्पति। और पितृलोक के कौन है? शुक्र और चंद्रमा। पाताल लोक के अधिपति कौन है? बुध। और मृत्यु लोक के अधिपति मंगल और सूर्य। नरक के अधिपति और शनि को विनाश का अधिपति माना गया है। समझे? तो साहब, इस प्रकार से किस किस भाव में कौन कौन से ग्रह कारक होते हैं वो भी मैं बता देता हूं।
भाव ग्रह, जैसे सूर्य प्रथम भाव के, चंद्रमा चतुर्थ भाव के, मंगल तीसरे भाव के और अष्टम भाव के, बुध सप्तम भाव, गुरु दूसरे भाव और पंचम भाव तथा नवम भाव, एकादश भाव, इतने के गुरु मालिक हैं, कारक हैं। शुक्र सप्तम, शनि अष्टम और दसम, राहु बारहवें और केतु छठे भाव में कारक ग्रह माने जाते हैं। अब आप बोलेंगे कि भैया पढ़ करके बता रहे हो, भैया पढ़ करके क्या नोट करके रखा होता है, क्योंकि बोलने में कहीं त्रुटि न रह जाए इसलिए पहले नोट करना पड़ता है। इसलिए आपको फल खाना है तो जरूर खाइए, वृक्ष गिनोगे तो भैया गिनते रहोगे, पत्ते कितने हैं, शाखाएं कितनी हैं। तो कारक भाव में स्थित ग्रह भाव ग्रह या कारक ग्रह के नाम से जाना जाएगा। इसके शुभ और अशुभ प्रभाव को कोई शक्ति नहीं रोक सकती। जैसे सुप्त भाव कौन सा है? जिस भाव में कोई भी ग्रह विराजमान न हो या जिस भाव पर किसी ग्रह की दृष्टि न हो, वही भाव सुप्त भाव कहलाता है। ग्रह की दृष्टि जिस भाव पर पड़ रही है वहां मुकाबले पर कोई ग्रह न हो, छोटा हो अपितु स्वयं हो, जो कि पहले भाव का हो, तो वो ग्रह सुप्त ग्रह कहा जाता है। ठीक है, ये अच्छी तरह से समझ लें कि जन्म कुंडली में पहले से छठे भाव तक को पूर्वार्ध और सातवें से बारहवें भाव तक को उत्तरार्ध कहते हैं मेरे बंधु। और अपने भाव में बैठने वाले ग्रह को जागृत ग्रह कहते हैं। जैसे कि शुक्र सातवें भाव में बैठा हो तो ये जागृत ग्रह कहा जाता है। अब सुप्त ग्रह या भाव, जिसे सोया हुआ ग्रह व भाव कहते हैं, अपना शुभ फल कभी नहीं देता। ठीक है, अब हम बता देते हैं आपको कि ग्रहों की दृष्टि कौन कौन सी पड़ती है। याद रखिए कि सभी ग्रह अपने स्थान से सातवें घर को पूर्ण दृष्टि से देखते हैं, लेकिन मंगल अपने स्थान से चौथे और आठवें स्थान को, गुरु अपने स्थान से पांचवें और नवें स्थान को, वह शनि अपने स्थान से तीसरे और दसवें स्थान को पूर्ण दृष्टि से देखते हैं। और कुछ पुराने ज्योतिषीय आचार्यों ने राहु केतु की दृष्टि को भी मान्यता प्रदान की, लेकिन महर्षि पराशर ने इनकी कोई दृष्टि नहीं मानी और दूसरे आचार्यों ने मानी है। राहु अपने स्थान से पांचवें, सातवें और नवें स्थान को पूर्ण दृष्टि से देखता है। ऐसे ही केतु भी की दृष्टि होती है।
और प्रत्येक ग्रह अपने स्थान से तीसरे और दसवें स्थान को एक पाद दृष्टि से, पांचवें और नौवें स्थान को दो पाद दृष्टि से तथा चौथे और आठवें स्थान को तीन पाद दृष्टि से देखते हैं। सूर्य और मंगल की दृष्टि ऊर्ध्व है, यानी ऊपर की ओर है। बुध और शुक्र की तिरछी दृष्टि है, चंद्रमा और गुरु की बराबर यानी सम है, और राहु और शनि की दृष्टि नीची होती है। अब आपको भाव का परिचय करा देना जरूरी समझता हूं, जिससे कि आप आगे के विषयों को पूर्णतया समझ सकें। ठीक है। जन्म कुंडली में जो बारह कोष्ठक यानी खाना होते हैं, घर बनाए जाते हैं, जिसे हम जन्म कुंडली कहते हैं, उसे भाव या भवन कहा जाता है। साथ ही इनसे विचार करने वाले विषयों के नाम पर भी इनका नामकरण किया गया है। जैसे प्रथम भाव को लगन कहा गया है, दूसरे भाव को धन कहा गया है, हम्म? द्वितीय भाव को धन और कुटुंब या कोष तीसरे भाव को कहा गया, सहज भाव कहा गया, पराक्रम भाव आदि भी कहते हैं। तो इसी सब चीजों को जानकारी यदि आप चाहते हैं लेना तो आपको लगातार बने रहना चाहिए, देखते रहना चाहिए।
तो ये हो गई भावों की बात। अब किस भाव में कौन सा ग्रह क्या करता है, इसके बारे में आपको मैंने पीछे बारह कुंडलियों के बारह घरों के ऊपर पूरे नौ ग्रहों का योग बताया आपको, ठीक है। <clears throat> तो देखिए, पहले भाव से क्या देखना चाहिए, लग्न से क्या देखना चाहिए? शरीर, सेहत, चेहरा, मोहरा, चेहरे की रंगत, मन की स्थिति और स्मरण शक्ति, योग्यता, मान सम्मान, प्रसिद्धि, धर्म, कर्म, आयु, जाति, सुख दुख और जातक के प्रकृति यानी आदतों का विचार पहले भाव से किया जाता है। यह आपके लिए विषय बड़ा ही रोचक हो सकता है अगर आपका मन सीखने का है, जानने का है तो। साथ ही साथ आपके कारण हम भी थोड़ा सा आनंद ले लेते हैं। चलिए दूसरे भाव से क्या-क्या विचार किया जाता है जरा देखते हैं। दूसरे भाव से धन, दौलत, परिवार, ससुराल और आर्थिक दशा, सोना चांदी, धातुएं, हीरे मोती चांदी और विद्या, पढ़ाई लिखाई, वाक शक्ति, धन कमाने के साधन, स्वतंत्रता और सच्चाई का विचार दूसरे घर से किया जाता है।
तीसरे घर से क्या देखा जाता है? बल, वृद्धि, पराक्रम और छोटे भाई बहन का विचार। परिवार, पढ़ाई लिखाई, भक्ति, भाषण देना, प्रवचन करना, जमीन यात्रा, कर्जा, मित्रों से मदद मिलेगी कि नहीं मिलेगी, पड़ोसी कैसे होंगे, राग विद्या, गान विद्या और नृत्य कला, पत्र व्यवहार और दूरभाष, फैक्स, टेलेक्स का विचार इन भावों से, तीसरे भाव से किया जाता है। चौथे भाव से सुख और माता, मकान, जमीन जायदाद, सवारी का साधन, दूध वाले गाय भैंस पशु, जमीन में गड़ा हुआ धन, चरित्र, सभ्याचार और उत्तर दिशा की यात्रा, बुढ़ापा और दवाई पानी, चिकित्सा आदि का विचार चौथे घर से किया जाता है। जैसे किसी ने कहा कि मैंने दवाई करना है तो लाभ देगा नहीं देगा, तो चौथे भाव से आपको देखना है। अच्छा, पांचवें घर से क्या देखना है? पांचवा घर संतान का होता है। मूल रूप से कुंडली के पांचवें घर से संतान, विद्या, बुद्धि, शिष्टाचार, शिष्य और गुरु, दिल बहलाने के साधन, काम साधन, ऐश्वर्य, प्रेम, रोमांस, प्रियतमा, प्रतिस्पर्धात्मक विद्या, कृतियां, जासूसी, रेस, लाटरी, जुआ, सट्टा, धड़ा, काव्य, कला, मंत्र, यंत्र, योग अभ्यास और आने वाला जन्म इसी पांचवें घर से देखा जाता है। न्याय और संदेश वाहक का विचार यहीं से किया जाता है कि भाई न्याय मिलेगा कि नहीं मिलेगा। छठा भाव शत्रु का है और छठे भाव से भोजन, खाना पीना, पाप और अन्याय, रोग, लड़ाई झगड़ा, कर्जा, भाईचारा, दुख, नौकर और चाकर और घाव कैसा होगा, जहरीले और खतरनाक जानवर का डर कितना होगा, अग्नि का भय है या नहीं, तो छठे घर से देखना पड़ता है। नुकसान और दुश्मनी, शत्रु का विचार इसी छठे घर से किया जाता है। अब पत्नी और पति का जीवन कैसा होगा, व्यवहार कैसा होगा पत्नी का। अच्छा, व्यवसाय में अगर हम साझेदारी करते हैं तो कैसा रहेगा, रोजगार, पिता के धन का झगड़ा अगर चल रहा है तो हमें मिलेगा नहीं मिलेगा, सामने खड़ा हुआ दुश्मन, आपके सामने खड़ा हुआ दुश्मन कैसा है, कर्जा, पड़ोसी, अहंकार, बिना मेहनत के लाभ और दूसरे स्त्रियों से संतान और अहंकार का विचार सातवें घर से किया जाता है मित्रों। अच्छा, आठवां घर जो मृत्यु का होता है, यहां से क्या क्या विचार कर सकते हैं आप?
यहाँ से एक तो आयु का, मृत्यु का और मृत्यु के कारण, जैसे ऊंचाई से गिरना, दहेज कितना मिलेगा, अचानक धन कहाँ से और कैसे मिलेगा, लंबी बीमारी, दुर्घटना, आशा, निराशा, अपमान, चोरी गया माल। अगर माल चोरी चला गया है और कोई पूछने आया है आपसे मेरा धन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो आठवें घर से आपको देखना है। ग्यारहवें, आठवें, दूसरे, ये अलग अलग विभाग हैं, आगे फिर मैं समझाऊंगा। अच्छा, निंदा, समुद्र पार की यात्रा, यात्रा में बाधा और कष्ट कितने हैं, कारणवश का विचार किया जाता है, किस कारण से यात्रा होगी, ये आठवें घर से किया जाता है विचार। तो नौवें घर से एक तो भाग्य का घर कहा जाता है इसको, और पिता गुरु का, दान धर्म का, तीर्थ यात्रा कितनी है, आत्मिक शक्ति, भविष्यवाणी, स्वप्न, बुद्धि, आहार, मित्र, पहाड़ों में रहना, लंबी समुद्री यात्रा, साइंस यानी विज्ञान, नम्रता का, धार्मिक विचार या काम, रस्मों रिवाज और ईश्वरीय सहायता के लिए नवें घर को देखा जाता है। दसवें, ग्यारहवें, बारहवें घर को देखने के लिए क्या है? दसवां घर कर्म का घर कहा गया है। यहाँ से व्यापार, कारोबार और राज दरबार, सरकार, सरकारी कामकाज, राज्य करने की इच्छा, मान सम्मान, प्रसिद्धि, सामाजिक कार्य, कृषि, भूमि, वेशभूषा, इनाम और उपाधियां, भलाई के कार्य, धर्म के कार्य, रिश्वत, डॉक्टर, वैद्य और परिश्रम से लाभ का विचार इसी भाव से किया जाता है जो दसम भाव है। ग्यारहवें भाव को आमदनी का भाव कहा गया है, आय का साधन कहा गया है। क्या-क्या साधन आय के बनेंगे, किस मार्ग से आय के साधन बनेंगे, ठीक है। यहीं से बड़े भाई का और बाप की जायदाद का खजाना और उच्च पद पर रहने के योग यहीं से देखे जाते। सोना, चांदी, हाथी, घोड़ा, पहनावा, इच्छा शक्ति की पूर्ति, क्रय विक्रय विद्या, राग विद्या, आयु और राजकीय पुरस्कार मिलने की संभावना आदि पर विचार करते हैं ग्यारहवें घर से। तथा बारहवें घर से इसको व्ययभाव का व्ययभाव कहा जाता है, खर्च वाला घर है। तो बारहवें भवन से अपव्यय, हानि, सरकारी दंड, जेल खाना, जुर्माना, मुकदमा, शत्रु और बदनामी, असभ्य बातें, दुर्भावना, कारावास, देश निकाला और दान, कष्ट, चोरी का सामान जो न मिल सके, वाहन चोर डाकू से भय, विदेश यात्रा और सोने के लिए कमरा आदि विषयों का विचार बारहवें घर से देखा जाता है। हुँ?
तो इस प्रकार से आपको इसके बारे में हमने यहाँ तक बताया। और बहुत कुछ ज्योतिष में जानना बाकी है। जितना गहरा है ये कि हम थाह भी नहीं ले सकते। पढ़ते पढ़ते लिखते लिखते उम्र बीत जाती, सीखते सीखते जिंदगी बीत जाती है। गुरु कृपा के बिना ये विद्या नहीं आती। तो भैया तुम ये ना कह करके कि पढ़ करके बोल रहे हो, ये करके बोल रहे हो, सीधे सीधे उसको सुनना चाहते हो तो सुनो, सीखो। आपको सीखने का काम अगर आ जाता है तो इससे अच्छा और क्या होगा। अब चाहे मैं पढ़ करके बताऊं, चाहे लिख करके बताऊं, लेकिन मैं आपको टाइम तो दे रहा हूं ना, कम से कम इतना विचार जरूर करो। और फिर मैं कहता हूं कि बार बार आपके सामने आऊँगा, कुछ समय के बाद ज़रूर आऊँगा। अभी मैं किसी कारणों से नहीं आ पा रहा हूँ, ये मेरी अपनी एक मजबूरी है, कुछ और भी कारण हो सकता है। चलिए ज़्यादा बातें न करते हुए आज के इस क्रम में, पाठ्यक्रम में इसी वीडियो तक हम यहाँ पर रोकेंगे। आगे पुनः हम बताएंगे कुछ और विषय। तब तक के लिए लेता हूँ विदा आप सभी लोगों से। जय सिया राम, जय श्री कृष्णा।